Jaat On Wheels में आप सभी का स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही शानदार और लेटेस्ट एक्शन कैमरे की, जो कि है गोप्रो का hero 10 black action camera. इस वीडियो को हम तीन सेक्शन में बांट देंगे। फर्स्ट सेक्शन में मैं आपको Unboxing करके दिखाऊंगा। ऑलमोस्ट मेरी Unboxing हो चुकी है क्योंकि मैंने बाहर से मंगाया, यूएसए से मंगाया, तो ऑलमोस्ट ओपन पैक में करके भेजा, लेकिन फिर भी दिखा दूंगा कि बंडल पैक में क्या क्या आता है। सेकंड सेक्शन में हम बात करेंगे GoPro 10 हीरो में नया क्या है, जो लास्ट GoPro Hero 9 था उसके अगेंस्ट में 10 में क्या खासियत आई है। और थर्ड सेक्शन में हम बात करेंगे कि हम GoPro Hero 10 और 9 को कैसे vlogging setup में यूज़ कर सकते हैं। तो चलते हैं, शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। तो फर्स्ट सेक्शन में हम Unboxing करेंगे अपने GoPro Hero 10 को। ये है मेरा GoPro Hero 10। तो हम इसको देख लेते हैं, खोल लेते हैं इसमें क्या क्या। मैंने ये बंडल पैक मंगाया था, तो इसमें देख लेते हैं क्या क्या आया है हमारे को, बंडल पैक में क्या क्या मिलता है। तो ऑलमोस्ट Unboxing हो चुकी है क्योंकि वहाँ पैकिंग में बहुत दिक्कत आती है बाहर से लाने में। तो देख लीजिए क्या क्या मेरे को मिला है। ये है मिनी ट्राईपॉड, ये दो बैटरी आई हैं बंडल पैक में, data cable, type C charging cable, और ये हेलमेट माउंट है, और ये एक एक्स्ट्रा माउंट है, आप कहीं भी लगा के इसको यूज़ कर सकते हैं। और सबसे लेटेस्ट हमारा GoPro Hero 10 action camera, ये है हमारा एक्शन 10। तो गाइस बंडल पैक में ये हमें ये टोटल सामान मिलता है जो कि एक बंडल पैक में आता है। और आप नॉर्मल सिर्फ कैमरा कैमरा लेंगे तो तो उसमें सिर्फ कैमरा, एक बैटरी और ये डाटा केबल प्लस ये हेलमेट जो कि माउंट्स मिलते हैं, बस इसके अलावा कुछ नहीं मिलेगा। और ज़्यादा नहीं, सिर्फ पचास डॉलर का सिर्फ डिफरेंस होता है। तो सेकंड सेक्शन शुरू करने से पहले मैं बता दूं, मैंने जो GoPro Hero 10 से दो व्लॉग बनाए हैं। अभी मेरे कनातल गया था बाय रोड, तो उसके मैंने व्लॉग बनाए हैं। डे वन का व्लॉग मैंने 2.7 के रेजोल्यूशन में बनाया है और डे टू और थ्री का व्लॉग मैंने 1080 रेजोल्यूशन पे बनाया है। एक बार ज़रूर आप ये दोनों व्लॉग देख लें, ऊपर आई बटन में लिंक आ रहा होगा और आखिर में भी आपको मिल जाएगा ये दोनों व्लॉग। प्लीज़ एक बार ज़रूर देखना, आपको आइडिया हो जाएगा। और मुझे आप कमेंट करना कि आपको कैसा लगा ये। तो गाइस अब हम सेकंड सेक्शन में बात कर लेते हैं अपने GoPro Hero 10 action कैमरे के बारे में। तो इसमें ख़ास क्या है, सबसे बड़ा ख़ास ये है कि इसमें नया प्रोसेसर दिया गया है। अभी तक GoPro 6, 7, 8 और 9 में एक ही तरह का GP1 processor use होता था, और gopro hero 10 में अब GP2 processor use किया जाता है। तो इसकी एडवांटेज क्या है GP2 की? तो अब gopro hero 10 की स्पीड ऑलमोस्ट डबल हो गई है, जो फ्रेम रेट है ऑलमोस्ट डबल हो चुकी है। पहले 5K 30 frame पर सेकंड में रिकॉर्ड होता था, अब 5K 60 frame में रिकॉर्ड होता है। 4K पहले 60 में होता था, वो अब 120 हो गया है। 2.7 के पहले होता था 120 में, अब हो गया 240 में। मतलब कि जितने भी फ्रेम रेट है वो सब डबल हो चुके हैं। इससे क्या है कि हमारे कैमरे की स्पीड बहुत ही डबल हो गई है। तो दूसरी एडवांटेज क्या है इसमें, क्या है कि जो टच स्क्रीन था पहले GoPro 9 8 का, तो वो, वो काफ़ी स्मूथ नहीं था। तो GoPro Hero 10 में अब जो टच स्क्रीन है बहुत ही स्मूथ हो गया है। आप फील करेंगे यार, टच करते ही मतलब ये बहुत ही शानदार तरीके से काम करता है। और जो थर्ड चीज़ है, इसका जो मेगापिक्सल है, 23 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। फोर्थ जो हाइपर स्मूथ स्टेबलाइजेशन है वो 4.0 कर दिया गया है, पहले 3.0 था। और जो टाइम रैप है वो 3.0 कर दिया है, बहुत ही स्मूथ आपका टाइम रैप हो गया है। इसके अलावा जो ये 33 फीट डिप्थ में मतलब कि पानी के अंदर इसको ले जा सकते हैं, वाटर रेसिस्टेंट रहेगा आपका, कोई दिक्कत नहीं है। और जो इसमें सुपर स्लो मोशन हो गया है, 8 टाइम्स आप अपनी वीडियो को सुपर स्लो मोशन कर सकते हैं। तो काफ़ी कुछ इम्प्रूव हुआ है। इसके साथ साथ हॉरिजॉन्टल स्टेबलाइजेशन भी काफ़ी इम्प्रूव हुआ है। पहले 27 डिग्री पे हॉरिजॉन्टल स्टेबलाइजेशन होता था, अब अगर आपका वीडियो रिकॉर्डिंग 45 डिग्री तक भी हो रही है तो वो भी स्टेबलाइज हो जाएगी आपकी पिक्चर्स। तो इतने सारे फीचर्स अब इसके अंदर आ गए हैं, तो ये बहुत ही शानदार हमारा एक्शन कैमरा बन चुका है। और अब आपको भारी भरकम DSLR use करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने GoPro Hero 10 को भी व्लॉगिंग में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस थर्ड सेक्शन में हम आपको दिखाएंगे कि आप vlogging setup कैसे तैयार करेंगे GoPro Hero 10 का या 9 का, कुछ भी आप vlogging setup तैयार कर सकते हैं with the help of this camera. और ये मीडिया मोड है GoPro Hero 9 का और 10 में भी लगता है ये। और साथ में ये है मिनी ट्राइपॉड। तो इससे हम तैयार करते हैं अपना vlogging setup. तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अपने हीरो 10 के जो बैक डोर है इसको हटा देना है, वो इसमें नहीं लगेगा हमारे मीडिया मोड में। और ये मीडिया मोड है हमारा, तो यहाँ से इसका खुलता है लॉक, जैसे हम कैमरा खोलते हैं ना उसी तरह ये भी खुल जाता है ये। तो क्या करना है, अब जो डोर वाला हिस्सा है उसको हमने अंदर को रखना है, क्योंकि ये देखिए चार्जिंग पॉइंट दिया हुआ है ये टाइप सी का, तो इसके अंदर जाएगा ये, ये इस तरह से ये, ये देखिए इसके अंदर चला गया आराम से। और ये हमने डोर बंद कर देना है।
ये हमारा डोर क्लोज हो गया। तो इस तरह से हमारा ये जो मीडिया मोड है सेट हो गया हमारे गोप्रो के अंदर। अब क्या करना है, अपना जो ट्राइपॉड हमें अटैच करना है इसके साथ। ये हम अपने विंग्स निकाल लेते हैं इसके, ये तो इसके साथ हम लगा देते हैं। ये देखिए, ये हमने लगा दिया है अपना ट्राइपॉड। तो इस तरीके से हमारा ये vlogging setup तैयार हो गया है। ये वन टाइप का है vlogging setup. कुछ नहीं चाहिए, एक मीडिया मोड चाहिए, कैमरा चाहिए और एक ट्राइपॉड चाहिए। तो तो ये आपका vlogging setup तैयार हो गया है। सिंपल है बिल्कुल। और इसके साथ नाइट के लिए आप एक लाइट मोड भी ले सकते हैं, इसमें दिया हुआ है स्लॉट, इसमें अटैच कर सकते हैं आप लाइट मोड को। तो ये प्रॉपर आपका काम करेगा, जैसे DSLR आप यूज़ करते हैं उसी तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और बहुत ही कन्वीनियंट है हमारा ये हमारा सेटअप। तो अब मैं सेकंड सेटअप करके दिखाता हूँ कि दूसरा ये थोड़ा कॉस्टली पड़ता है, एक सस्ते में भी आपको vlogging setup कैसे तैयार करना वो मैं बता देता हूँ। उसके लिए हमने लिया है ये मिनी ट्राइपॉड ओलांजी का। ये केस है, एल्युमिनियम केस है ओलांजी का। ये आप जो प्लास्टिक का केस भी ले सकते हैं, वो बहुत ही इकोनॉमिकल आता है, ये थोड़ा कॉस्टली पड़ा है। तो ये दो चीज़ होगी हमारी। तो हमने अपना कैमरा लेना है, इसी तरह से हमने इसका भी डोर निकाल देना है, जैसे हमने टेन का निकाला था। ये देखिए, ये हमने डोर निकाल दिया। अब क्या करना है, हमने अपने ओलांजी के केस को पीछे से हटा देना है और ये साइड डोर भी निकाल देना है। और ये हमारा कैमरा गया हमारे केस के अंदर, ठीक है। और अब हमने क्या करना है, अब अपने केस को बंद कर देना है ये डोर से। ये देखिए, ये बंद हो गया। और फिर ये हमारा डोर है जो, ये भी लगा देंगे। ये देखिए, यहाँ से आप डायरेक्ट चार्जिंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा ये दूसरा vlogging setup तैयार हो गया है। और ये देख लीजिए, ये ओलांजी का पूरा सेट है और ये है गोप्रो का पूरा सेट। ये दो तरीके के आप vlogging setup तैयार कर सकते हैं। तो आपको कैसे लगे ये vlogging setup मुझे बताना। हाँ, एक बात और बताऊँ, इसके साथ आप एक्सटर्नल माइक भी लगा सकते हैं, नीचे स्लॉट दिया गया है। इसके लिए आपको ये माइक एडेप्टर चाहिए, साथ में ये एक्सटर्नल आपको माइक चाहिए। ये मैं आपको फिट करके दिखा देता हूँ। ये रोड का मिनी माइक है, एक्सटर्नल माइक, इसको मैं अभी दिखाता हूँ आपको लगा के। तो ये स्लॉट बना रखा है इसमें, देखिए ये इसके अंदर चला जाएगा। और ये दे रखा है यहाँ पे कनेक्ट करने के लिए हमारा, ये देखिए ये हो गया कनेक्ट और ये माइक अडेप्टर लग गया। अब हमने लगाना है अपना एक्सटर्नल माइक। तो इस तरीके से हम अपना एक्सटर्नल माइक का ये बेस लगा देंगे। ये देखिए ये लग गया। अब ये माइक फिट कर देंगे इसके अंदर। ये माइक फिट हो गया इसके अंदर और ये वायर कनेक्टिंग कर देंगे हम इसके अंदर ये, और सेकंड वायर आएगी हमारे गोप्रो के एडाप्टर में। तो इस तरीके से हमारे दो सेटअप तैयार हो गए हैं। एक तो ये है GoPro Hero 9 और दूसरा है GoPro Hero 10 का vlogging setup. तो गाइस अभी आपने देखे थे कि मैंने पूरा सेटअप तैयार करके दिखाया, vlogging setup विद माइक, और ये मैं दिखा देता हूँ आप ये विदाउट माइक भी आप अपना vlogging setup कर सकते हैं। इसमें कुछ नहीं चाहिए, आपको एक गोप्रो का कैमरा चाहिए, साथ में एक मिनी ट्राइपॉड चाहिए, और इसमें केस और मिनी ट्राइपॉड, अब नई केस भी होगा तब भी चलेगा। तो आपका कम बजट है, सिर्फ कैमरा और एक ट्राइपॉड से आप अपना vlogging setup तैयार कर सकते हैं। मैं अभी तक विदाउट माइक ही यूज़ करता आ रहा हूँ vlogging setup, और मेरी जो वॉइस क्वालिटी है, जो इनबिल्ट माइक है, बहुत ही शानदार है गोप्रो में। 9 में भी बहुत शानदार है, 10 में तो और भी ज़्यादा इम्प्रूव हो गया है। आप मेरे व्लॉग देख सकते हैं, आपको आखिर में भी व्लॉग दोनों मिल जाएंगे। मेरे कनातल वाले गोप्रो 10 के मैंने व्लॉग बनाए थे विदाउट माइक, और इसी मैंने गोप्रो 10 से अपना व्लॉगिंग की है। पूरी दोनों तीनों दिन की व्लॉगिंग मैंने गोप्रो 10 से की है। ऊपर लिंक आ रहा होगा, वहाँ पे जाके क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर आखिर में आपको लिंक आ रहा होगा, वहाँ से भी आप जाके दे सकते हैं। तो गाइस आपको ये मेरे vlogging setup विद माइक और विदाउट माइक कैसे लगे, आप मुझे एक कमेंट ज़रूर करना। कोई भी आपकी क्वेरी है तो आप बेझिझक मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। और मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Jaat On Wheels, आप वहाँ पे भी जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं और मेरे हैंडल को फॉलो कर सकते हैं। तो आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं और इसी तरह आप इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। अंत में दोस्तों, राइड हार्ड राइड से वंदे मातरम एंड जय हिंद, सायोनारा।